किसी बेलन के सिरे पर उसी त्रिज्या का शंकु रखने पर बने ठोस का आयतन, वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करना। तो कोई बेलन है, इसकी त्रिज्या मान लेते हैं आर है, इसके ऊपर एक शंकु रखा गया है जिसकी भी त्रिज्या आर ही है। दोनों के आधार समान होने का मतलब दोनों की त्रिज्याएँ समान हैं। अब मान लेते हैं इस बेलन की ऊंचाई, ये बेलन की ऊंचाई यह है, इसको एच वन मानते हैं, और इस शंकु की ऊंचाई एच टू है। ये शंकु की तिर्यक ऊंचाई को हम एल मान लेते हैं, ये वाली दूरी। तो अब इस ठोस का आयतन, वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ आपको निकाल करके हम दिखाएँगे। तो सबसे पहले इस ठोस का आयतन, ठोस का आयतन, तो ठोस का आयतन बराबर क्या होगा, इस बेलन का आयतन और इस शंकु का आयतन। तो बेलन का आयतन बराबर क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई आर स्क्वायर और इसकी ऊंचाई एच वन है, प्लस इस शंकु का आयतन, तो शंकु का आयतन बराबर क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर और इसकी ऊंचाई एच टू है। अब यहाँ कॉमन लेंगे, pi r square, pi r square common ले लिए, तो क्या बचा, एच वन प्लस एक बटे तीन एच टू। अब यहाँ अगर H one H two R का मान मालूम होता तो यहाँ मान रख करके और हल कर लेते, उत्तर प्राप्त हो जाता। तो हम यहीं पे छोड़ दे रहे हैं, इसी तरह से आप यहाँ मान रख करके हल कर सकते हैं। अब इसका वक्र पृष्ठ निकालना, ये जो ठोस है, ठोस का वक्र पृष्ठ, इस बेलन का वक्र पृष्ठ और इस शंकु का वक्र पृष्ठ दोनों मिला करके इस पूरे ठोस के वक्र पृष्ठ हो जाएँगे। तो बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर क्या होता है, two pi R H one, two pi R H होता है, इसकी ऊंचाई एच वन है, प्लस इस शंकु का वक्र पृष्ठ बराबर क्या होता है, pi R L, pi R L. अब यहाँ कॉमन लेंगे, पाई आर कॉमन है तो पाई आर, तो क्या बचा, two H one plus L. अब यहाँ अगर आर एच वन और एल का मान मालूम होता तो रख करके हम इस ठोस का वक्र पृष्ठ भी निकाल लेते। तो चलिए हम यहीं पे छोड़ दे रहे हैं। अब हम संपूर्ण पृष्ठ कैसे निकालेंगे, इस ठोस का, ठोस का संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण, तो ठोस का संपूर्ण पृष्ठ बराबर क्या होगा? देखिए इस बेलन का वक्र पृष्ठ, इस शंकु का वक्र पृष्ठ और ये आधार का क्षेत्रफल, इन सबको अगर मिला दिया जाए तो ये इसके संपूर्ण पृष्ठ हो जाएंगे। तो देखिए हमने इसका वक्र पृष्ठ और इसका वक्र पृष्ठ दोनों का अभी अभी ऊपर निकाला है, इतना आया है, और इसमें हम आधार के क्षेत्रफल को हम जोड़ देंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, इस ठोस का पूरा का पूरा पृष्ठ मालूम हो जाएगा। तो चलिए इस ठोस का वक्र पृष्ठ, तो वक्र पृष्ठ आया है pi R two H one plus L plus ये आधार का क्षेत्रफल, तो आधार का क्षेत्रफल कितना होगा, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि ये वृत्ताकार है तो वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ हम कॉमन लेंगे, इस पद में और इस पद में पाई आर कॉमन है, तो जब पाई आर कॉमन ले लिए तो यहाँ क्या बचा, two H one plus L बचा, और यहाँ क्या बचा, प्लस आर बचा। इसको हम मझले ब्रैकेट में कर देंगे। अब यहाँ देखिए पाई आर और यहाँ ब्रैकेट खोलेंगे तो क्या बचेगा, two H one plus L plus R, two H one plus L plus R इतना बचेगा। अब आप यहाँ आर एच वन एल का मान रख करके संपूर्ण पृष्ठ भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम छोड़ दे रहे हैं दोस्तों। तो इसी तरह से इस ठोस का आप आयतन, वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ निकाल सकते हैं। इस टाइप के बहुत से प्रश्न आते हैं, तो आप इसी तरह से इसका आयतन, वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ निकाल लीजिएगा।